दोस्तों, अगर आप भी रिंकू सिंह को खतरनाक बल्लेबाज मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, भारत और बांग्लादेश के बीच खेले गए पहले टी ट्वेंटी मैच के सुपर ओवर में रिंकू सिंह ने भारत की टीम को दिलाई ऐतिहासिक जीत। जी हां दोस्तों, भारत और बांग्लादेश के बीच टी ट्वेंटी सीरीज खेली जा रही है। ऐसे में पहले टी ट्वेंटी मैच का रिजल्ट सुपर ओवर के जरिए निकला। इस बीच रिंकू सिंह ने सुपर ओवर में इक्कीस रन का पीछा करते हुए मैदान पर रनों की ऐसी बारिश की जिसके सामने जब बांग्लादेश की टीम चारों खाने चित हो गई। तो आखिरकार कैसे रिंकू सिंह ने तूफानी बल्लेबाजी करते हुए सुपर ओवर में भारतीय टीम को जीत दिलाई है, ये तो आपको बताएंगे ही। साथ में इस रोमांचक मैच की रोंगटे खड़े कर देने वाले हाईलाइट का वीडियो भी हम आपको दिखाने वाले हैं, तो जानने के लिए इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, भारतीय टीम को बांग्लादेश के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज के अंदर जीत दर्ज करने का मौका मिलेगा या नहीं? अपनी राय हमें नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है, भारत और बांग्लादेश के बीच तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज खेली जा रही है, जिसके पहले मुकाबले में बांग्लादेश के कप्तान नजमुल हुसैन संतो ने टॉस जीतकर नजमुल हुसैन संतो ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और फिर और भारतीय टीम को बल्लेबाजी करने के लिए आमंत्रित किया। इस दौरान भारतीय टीम की तरफ से संजू सैमसन ने सर्वाधिक एक सौ चार रन की पारी खेली, तो वहीं रियान पराग ने पचपन और रिंकू सिंह ने उनचास रनों का योगदान दिया। तो वहीं भारतीय टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए दो सौ आठ रन पांच विकेट के नुकसान पर बना दिया। हालांकि इसका पीछा करने के लिए उतरी बांग्लादेश की टीम से पारी की शुरुआत करने के लिए आए कप्तान संतो और लिटन दास। इन दोनों ने तूफानी बल्लेबाजी करते हुए अपना अपना शतक पूरा कर लिया। लेकिन अंतिम ओवर में जब जीत के लिए अठारह रन की जरूरत पड़ी तो लिटन दास ने सत्रह रन जोड़ पाए, लेकिन मुकाबले को जीत नहीं पाए और ऐसे में मुकाबला ड्रॉ हो गया, जिसके बाद मुकाबले का फैसला सुपर ओवर से लेना पड़ा। इस बीच दोनों टीमें सुपर ओवर खेलने के लिए एक बार फिर से मैदान पर उतरी। इस दौरान बांग्लादेश की टीम की तरफ से पारी की शुरुआत लिटन दास और नजमुल संतो ने की, तो वहीं भारतीय टीम की तरफ से गेंदबाजी करने के लिए अर्शदीप सिंह आए। इस दौरान अर्शदीप सिंह ने वापसी करने के साथ ही पहली ही गेंद पर नजमुल संतो को एक ऐसी गेंद डाली जिसके सामने नजमुल संतो चारों खाने चित हो गए और स्ट्राइक दूसरे बल्लेबाज को दे दी। तो वहीं दूसरी तरफ बल्लेबाज लिटन दास के सामने एक बार फिर से अर्शदीप सिंह मौजूद थे। ऐसे में अर्शदीप सिंह ने अपनी जबरदस्त हार्ड लेंथ गेंद डाली, हालांकि ये उनकी ताकत नहीं थी। ऐसे में बल्लेबाज लिटन दास ने इसका फायदा उठाया और छक्के के लिए गेंद को तब्दील कर दिया, जिसके बाद भारतीय टीम दबाव में आ गई, क्योंकि पूरे मुकाबले में इस बल्लेबाज ने भारतीय टीम को काफी परेशान किया था। लेकिन मुख्य गेंदबाज अर्शदीप सिंह खुद आए थे। ऐसे में अब उन्होंने अपनी जिम्मेदारी को समझा और जबरदस्त गेंदबाजी करने के लिए अलग-अलग नीति अपनाई और एक बार फिर से अपनी यॉर्कर गेंद डाली, जो उनकी सबसे बड़ी ताकत रही है, जिसका फायदा भारतीय टीम को मिल गया। इस दौरान अर्शदीप सिंह ने लिटन दास को छह रन के स्कोर पर क्लीन बोल्ड कर दिया, जिसके बाद अब बल्लेबाजी करने तौहीद हृदय आए, जिसके सामने जबरदस्त गेंदबाजी कर रही अर्शदीप ने अपनी लाइन और लेंथ का बेहतरीन अर्शदीप ने अपनी लाइन और लेंथ का बेहतर इस्तेमाल नहीं किया, जिसके चलते उनके सामने बांग्ला बल्लेबाज तौहीद हृदय ने भी छक्का लगा दिया। हालांकि इसके बाद भी अगली ही गेंद पर अर्शदीप सिंह ने वापसी की और एक रन देते हुए स्ट्राइक नजमुल हुसैन संतो को दे दी। इस बीच नजमुल संतो ने जबरदस्त बल्लेबाजी करते हुए ओवर की अंतिम गेंद पर आगे बढ़कर सामने की तरफ छक्का लगा दिया और दिखा दिया कि वो भारतीय टीम के खिलाफ जीत दर्ज करने के लिए मैदान पर उतरे हैं। इस दौरान बांग्लादेश की टीम ने बीस रन बना दिए, तो वहीं इक्कीस रन का पीछा करने के लिए उतरी भारतीय टीम की तरफ से पारी की शुरुआत अभिषेक शर्मा और रिंकू सिंह ने की, तो वहीं गेंदबाजी की शुरुआत तस्कीन अहमद ने की। इस दौरान तस्कीन अहमद के सामने पहली ही गेंद पर अभिषेक शर्मा ने छक्का लगा दिया और दूसरी गेंद पर तस्कीन अहमद के सामने क्लीन बोल्ड होकर आउट हो गए। इसके बाद अब बल्लेबाजी करने के लिए सूर्य कुमार यादव आए, जिन्होंने तस्कीन अहमद की पहली ही गेंद पर मात्र एक रन बनाया। ऐसे में अब मुकाबला लगभग लगभग बांग्लादेश के पक्ष में था, क्योंकि जीत के लिए तीन गेंद पर चौदह रनों की दरकार थी। इस बीच तस्कीन अहमद ने ज़बरदस्त गेंदबाजी करते हुए बल्लेबाज को परेशान किया और रिंकू सिंह के सामने छोटी गेंद डाली, जिस पर रिंकू रिंकू सिंह पीछे की तरफ अपर कट के जरिए शानदार चौका लगा दिया। इतना ही नहीं, ओवर की पास भी गेंद पर एक बार फिर से तस्कीन अहमद ने हार्ड लेंथ गेंद डाली, लेकिन ऑल स्टंप से बाहर जाते हुए इस मैच पर इस गेंद पर रिंकू सिंह ने नज़ाकत से भरपूर कट शॉट खेलते हुए चार रन बटोरे। ऐसे में अब मुकाबला और भी ज़्यादा रोमांचक हो गया है, क्योंकि जीत के लिए अंतिम ओवर में भारत को छक्के की ज़रूरत है। ऐसे में गेंदबाजी कर रहे तस्कीन अहमद ने ज़बरदस्त गेंदबाजी करते हुए यॉर्कर लेंथ गेंद डाली, जो सही ठिकानों पर नहीं गिरी। ऐसे में इसका फ़ायदा उठाते हुए रिंकू सिंह ने आगे बढ़कर सामने की तरफ छक्का लगाया और भारत को रुपए मुकाबले में जीत दिला दी, जिसे देखकर हर कोई खुश हुआ। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है इस मैच में भारतीय टीम की जीत के असली हीरो कौन है? अपनी राय हमें नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा और ऐसी ही शानदार खबरों के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।